नमस्कार दोस्तों जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सबी फीडियो की नॉटिपिकेशन मिले आपको सबसे पह किशमीश खाना सेहत के लिए काफी फाइदेमन माना जाता है अंगूर को सुखा कर किशमीश बनाया जाता है किशमीश में कई ऐसे पोशक्ततों पाई जाते हैं जो सेहत के लिए फाइदेमन है इसमें मुख्य रूप से विटाइमिन A, विटाइमिन B, केलशियम, फाइबर, आईरियन, पोटेशियम और कई प्रकार की मिनेरल्स पाए जाते हैं अगर आप एक महिने तक किश्मिश का सेवन करते हैं तो आपके शरिन में कई बड़े बदला होंगे नमबर एक, खुन की कमी होती है पूरी खुन की कमी को दूर करने के लिए किश्मिश का सेवन करना चाहिए किश्मिश में आईरियन की परचुर मातरा पाई जाती है जो खुन की कमी को पूरा करने में सायक होती है अगर आप भी अपने शरिर में खुन की कमी को पूरा करना चाहते हैं तो लगातार एक महिने तक किश्मिश का सेवन करें नमबर दो पेट साफ पेट को साफ करने की लिए भी किश्मिश काफी फाइदेमन होता है अगर आपका पेट भी साफ नहीं होता है तो आप लगातार एक महिने तक किश्मिश का सेवन करें फिर देखें आपको इसका क्या फाइदा होता है किश्मिश में फाइबर की वचुर मातरा पाई जाती है जो शरिर की आटों को सफाई करके पेट को साफ करने में सायक होती है अगर आप रोजा ना फिके हुए किश्मिश का सेवन करते है तो आपके दाथ स्वस्त और मजबुत हो जाएंगे किश्मिश में ऐसी केमिकल पाई जाते है जो दाथ को साफ करने में सायक होते है इसके अलावा किश्मिश दातों की कीड़े लगने नहीं देता है अगर आप रोजा ना किश्मिश का सेवन करते है तो आपके दाथ हमेशा मजबुत और स्वस्त रहेंगे नमबर 4 वजन बढ़ाने में सायक किश्मिश का सेवन करने से शरीर का वजन बढ़ता है अगर आप भी अपने कमजोर और दूबलेपन शरीर से परिशान है तो आपको एक मेहने तक लगाता किश्मिस का सेवन जरूर करना चाहिए अगर आप कुछ जिनों तक किश्मिस का सेवन करते है तो आपका शरीर शक्तिसाली और फहुलादी बन जाएगा किश्मिस का सेवन करने से आखो की रोशनी बढ़ती है किश्मिस में विटामीन ए की प्रचुर मातरा पाई जाती है जो आखो की रोशनी को बढ़ाने में सायक होती है अगर आप भी अपनी आखों की रोष्णी को बढ़ाना चाहते हैं तो एक महिने तक लगातार किश्मिस का सेवन करें हमें उम्मीद है कि हमारी दी गई जानकारी पसंद आए होगी अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमें सब्सक्रेट करना ना भूले धन्यवाद हुआ है